studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, हर पांच साल में भारत के लोग डिसाइड करते हैं कि हमारे देश को कौन चलाएगा, कौन सी पार्टी जीतेगी। और इस बार भी चुनाव है, अगले महीने से 2024 का जो लोकसभा का प्रोसेस है वो स्टार्ट होने वाला है। लेकिन इससे रिलेटेड कोई भी बड़ी डेवलपमेंट होगी तो मैं आपको बताऊंगा। और यहां पर एक बड़ी डेवलपमेंट ये आई है, कांग्रेस पार्टी के द्वारा एक बड़ा अनाउंसमेंट किया गया है, and that is right to employment. आपको पता ही है, बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये काफी बड़ा मुद्दा है भारत के अंदर। और कई सारे जो युवा पीढ़ी हैं अक्सर कंप्लेन करते रहते हैं कि उनके पास जॉब नहीं है। और इसी से रिलेटेड यहां पर कांग्रेस पार्टी ने देखिए क्या कहा है, Congress promises right to employment apprenticeship for youth. तो यहां पर राहुल गांधी जी ने जो उनका पूरा न्याय यात्रा चल रहा है उसमें पांच बड़ी घोषणा की है, पांच बड़े वादे किए हैं और उसी के बारे में हम देखेंगे। और साथ ही साथ इस समय प्रेजेंट में अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, स्टडी आईक्यू पर हमारा जीएस फाउंडेशन बैच अवेलेबल है। ये एक ऐसा बैच है जिसके अंदर आपको कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको मिलेगा। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। देखिए, आप देख ही रहे होंगे कि चाहे नरेंद्र मोदी जी हो या फिर राहुल गांधी जी हो, उनके द्वारा लगातार रैलीज निकाली जा रही है, यात्रा की जा रही है, क्योंकि लोकसभा चुनाव आने वाला है। तो क्या हुआ था कि राहुल गांधी जी का जो पूरा न्याय यात्रा है वो इस समय राजस्थान से होकर गुजर रहा था और वहीं पर उन्होंने पांच बड़े वादे कर दिए। देखिए, उन्होंने ट्वीट किया है, कांग्रेस आपको पांच ऐतिहासिक गारंटियां दे रही है जो आपकी तकदीर बदल देगी। और इसके लिए उन्होंने इसको कहा है युवा न्याय गारंटी। ठीक है, तो इसी के बारे में ये जो पांच वादे हैं वो एग्जैक्टली क्या है वो हम एक एक करके देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहला जो उनके द्वारा प्रॉमिस किया गया है और ये है कि देश में अलग-अलग अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में देखोगे, सरकारी नौकरियों की अगर हम बात करें तो उनका ऐसा कहना है कि करीब 30 लाख सरकारी नौकरी इस समय खाली है और जो प्रेजेंट में केंद्र सरकार है वो उसको फिल नहीं कर रही है। तो जैसे ही उनकी सरकार आएगी तो ये 30 लाख में कम से कम 90% तो हम तुरंत रिक्रूटमेंट करेंगे। अब देखिए 90% का क्या लॉजिक है। बेसिकली राहुल गांधी जी ये कह रहे हैं, हमारे देश में अगर आप scheduled caste, scheduled tribes, backward caste और माइनॉरिटीज, इन सभी को जोड़ दो तो ये करीब 90% बनता है। और बाकी जनरल कैटेगरी में भी अगर हम देखें तो जो गरीब लोग हैं उनका 5% बनता है। तो उन सभी को यहां पर 30 लाख में जो नौकरियां खाली हैं उसको तुरंत प्रभाव से फिल किया जाएगा, ऐसा उन्होंने पहला प्रॉमिस किया है कि जितनी भी सरकारी नौकरी हैं उसको फिल कराई जाएंगी। फिर दूसरा प्रॉमिस देखिए, यहां पर Right To Employment की बात कही गई है।
उन्होंने बेसिकली दूसरा ये कहा कि जैसे हमने मनरेगा लाया था, जैसे आपको याद होगा यूपीए के दौरान मनरेगा लाया गया था Right To Employment, और इसमें बेसिकली क्या होता है कि रूरल एरियाज के अंदर अगर किसी के पास रोजगार नहीं है, उसके पास नौकरी नहीं है, तो कम से कम सरकार 100 दिन का जो जॉब है वो प्रोवाइड करेगी, उसको करना ही होगा सरकार को। तो ये गारंटी यूपीए के दौरान लाया गया था, ऐसा उन्होंने कहा। और इसीलिए उनका कहना है कि उसी प्रकार से youth के लिए, युवाओं के लिए हम ये राइट टू अप्रेंटिसशिप लेकर आ रहे हैं। देखो अप्रेंटिसशिप क्या होता है बेसिकली, अगर आप देखोगे तो जॉब करने के जस्ट पहले आप कभी किसी फर्म में, कंपनी में जाकर एक तरह से जो शुरुआती दौर होता है ना, जब आप कुछ सीखना चाहते हो, जैसे आपने इंटर्नशिप के बारे में भी सुना होगा, कुछ उस प्रकार का वादा कांग्रेस पार्टी की तरफ से कहा गया है। अब देखिए इसमें होगा क्या, राहुल गांधी जी का कहना है कि जो भी पर्सन हमारे देश में जो ग्रेजुएट होगा, मतलब अगर आपके पास डिग्री है, आपने यूनिवर्सिटी से डिग्री प्राप्त कर ली है या फिर आप डिप्लोमा होल्डर हो, तो उस केस में आपको यह हक दिया जाएगा कि कम से कम एक साल के लिए आपको अप्रेंटिसशिप मिले इन प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट ऑफिस। मतलब कि जैसे कि मान लो अगर आप जो है आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाता है तो सरकार इंश्योर करेगी कि ग्रेजुएशन के जस्ट बाद तुरंत आपको एक साल के लिए ये अप्रेंटिसशिप मिल जाएगा, या तो प्राइवेट सेक्टर में सरकार दिलाएगी या फिर गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर, गवर्नमेंट ऑफिसेस के अंदर दिलाएगी। और उसके लिए उस एक साल के नौकरी के लिए आपको एक लाख रुपए दिया जाएगा। तो यही है आपका Right To Employment जो कि राहुल गांधी जी ने कहा है। फिर इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा कि जैसे मनरेगा के लिए हमने कानून लाया था, उसी प्रकार से करोड़ों youth को जॉब दिलाने के लिए भी हम ये कानून लेकर आएंगे ताकि ये अच्छे से इंप्लीमेंट हो सके। और साथ ही साथ देखिए उनका ये कहना था कि जब मैं 2022-23 में भारत जोड़ो यात्रा निकाला था तो उस समय युवाओं की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम उन्होंने मुझे बताई, एक तो था अनएम्प्लॉयमेंट और दूसरा था पेपर लीक। तो अनएम्प्लॉयमेंट को लेकर तो उन्होंने कहा है कि ये एक साल की नौकरी वो दिलवाएंगे। फिर जो पेपर लीक है उसको लेकर भी, और यही है आपका तीसरा प्रॉमिस, उन्होंने कहा है थर्ड प्रॉमिस के अंदर कि एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट लाया जाएगा एग्जामिनेशन कंडक्ट करने के लिए। मतलब कि जिस तरीके से पेपर लीक होता रहता है, समय समय पर हम सुनते रहते हैं पेपर लीक हो गया, बेचारा जो युवा है वो कई साल मेहनत करता है, प्रिपरेशन करता है, फॉर्म फिल करता है और पता चलता है कि जब वो एग्जाम देने जा रहा है तो पेपर लीक हो गया था। कई बार एग्जाम देने के बाद पता चलता है, जिसकी वजह से उसकी जो पूरी मेहनत है वो पानी में चली जाती है। इसके लिए उन्होंने कहा है कि हम यहां पर पेपर लीक नहीं होने देंगे और साथ ही साथ प्राइवेट कंपनीज को आजकल जो दिया जा रहा है ठेका, आपको पता ही है कि सरकार आजकल जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होते हैं तो सरकार प्राइवेट कंपनीज को वो दे देती है उसकी जिम्मेदारी। आप जाते हो ऑफिसेज में और वहां पर जाकर आपको एग्जाम देना होता है। लेकिन अब राहुल गांधी जी ने कहा है कि हम अगर चुनाव जीतकर आते हैं तो ये जो पूरी जिम्मेदारी है वो सरकार खुद लेगी, प्राइवेट सेक्टर को ना नहीं देगी, ताकि किसी भी प्रकार का पेपर लीक ना हो सके। अब फिर हम आते हैं फोर्थ प्रॉमिस पर। देखिए चौथा प्रॉमिस है बेसिकली गिग वर्कर से रिलेटेड। गिग वर्कर्स अगर आपको पता हो, बेसिकली क्या होता है कि जो लोग परमानेंट काम नहीं कर रहे हैं, मतलब कि फ्रीलांसिंग का अक्सर आपने सुना होगा, मतलब आपके पास कोई स्किल है, अगर आपको कोई डिजाइन वगैरह बनाना आता है तो आप घर पर बैठे रहते हो और आप इंटरनेट पर आप अपना डालते रहते हो कि मुझे ये डिजाइन करना आता है, किसी को भी अगर कराना है तो वो करा सकता है। तो लोग आपको अप्रोच करते हैं फोन करके, मेल करके, और आप वो काम कर देते हो। उसी प्रकार से गिग वर्कर्स में वो लोग भी आते हैं, जैसे स्विगी हो गया, जोमैटो हो गया, उसमें जो डिलीवरी बॉयज हैं। तो क्या होता है इसमें प्रॉब्लम क्या है, परमानेंट अगर आपके पास जॉब है तो आपको कई सारी सुविधाएं मिलती हैं, मेडिकल इंश्योरेंस हो गया, सोशल सिक्योरिटी मिलता है आपको, लेकिन इसमें नहीं मिल पाता। तो इसके लिए राहुल गांधी जी ने कहा कि देखिए, जब हमारी सरकार पिछले साल थी राजस्थान में, तो हम यहां पर एक कानून लेकर आए थे, Rajasthan platform based gig workers registration and welfare act. तो उसको बेसिकली पूरे देश भर में हम इंप्लीमेंट करेंगे जो हम राजस्थान में लेकर आए थे। तो इसमें क्या किया जाएगा, जैसे जो गिग वर्कर्स हैं उनका एक तो रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा ताकि सरकार को पता हो कि इतने सारे गिग वर्कर्स हैं हमारे देश के अंदर। साथ ही साथ जो सोशल सिक्योरिटी है उनको कुछ हद तक प्रोवाइड करने की कोशिश की जाएगी। अगर उनकी कोई परेशानी है, अगर मान लो जो डिलीवरी बॉयज हैं उनको कोई शिकायत है तो सरकार को वो अप्रोच कर सकते हैं। इस तरह के कई मेजर्स लाएंगे ताकि गिग वर्कर्स को भी यहां पर फायदा हो सके। और फाइनली जो पांचवां प्रॉमिस है मैं आपको बता दूं वो क्या है, उन्होंने बेसिकली प्रहार किया नरेंद्र मोदी जी के ऊपर। उन्होंने कहा कि जैसे स्टार्टअप इंडिया और मेक इन इंडिया लाया गया है वो बेसिकली सिर्फ दो से तीन बिलेनियर्स को ही फायदा मिला है। मतलब लाया तो गया था हजारों लाखों जो युवा हैं उनको बिजनेस दिलाने के लिए, लेकिन इसका फायदा सिर्फ दो तीन बिलेनियर, बेसिकली उनका इशारा वही अडानी अंबानी जो कहते हैं, तो उसी की तरफ था कि नरेंद्र मोदी जी ने उनको फायदा दिया है। लेकिन जब हम यहां पर आएंगे तो इसको पांच हजार करोड़ रुपए अलग से स्टार्टअप फंड के लिए हम साइड में रख देंगे और ये जो फंड है वो हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर अवेलेबल होगा और इस स्कीम का नाम होगा युवा रोशनी। तो basically startup India make in India सही से इंप्लीमेंट हो, ऐसा उनका कहना है। ये पांचवां प्रॉमिस है। और इसके अलावा भी यहां पर उन्होंने बताया जैसे फार्मर्स का मुद्दा चल रहा है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस वगैरह है, वो सारी चीजें हम प्रोवाइड करेंगे। खैर, अब हम आते हैं अनएम्प्लॉयमेंट सिचुएशन को लेकर कि क्या एक्चुअल में इस समय बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है हमारे देश में। देखो, जब हम कहते हैं अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, तो इसको सिंपल अर्थ में आप ये समझिए, it is the percentage of unemployed people in the labour force. देखो, इसको समझना जरूरी है। मान लो अगर मैं कहता हूं कि हमारे देश में सौ लोग हैं, मैं एग्जांपल बता रहा हूं, सौ लोग हैं, ठीक है, और हमारे देश में एम्प्लॉयड मतलब जो लोग रोजगार कर रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं, उनकी संख्या पचास है। तो ऐसे देखने में लगेगा कि सिर्फ पचास परसेंट एम्प्लॉयमेंट है और पचास परसेंट लोग बेरोजगार हैं इसके हिसाब से, लेकिन ऐसा नहीं होता। आपको ये जो पचास लोग जो जिनको रोजगार मिला हुआ है, आपको कंपेयर करना चाहिए लेबर फोर्स से। अब मान लो जो सौ लोग हैं हमारे देश में, ऐसा तो है नहीं कि सभी लोग काम कर सकते हैं। अब चार साल का बच्चा है, दो साल का बच्चा है, दस साल का बच्चा है, उसको तो नौकरी नहीं दिलाया जाएगा, उसको उसको पढ़ने का दिन है वो।
उसी तरह से बूढ़े लोग भी हैं जो काम नहीं कर सकते। तो मान लो 100 में से कहता हूं 40 लोग ऐसे हैं जो काम नहीं कर सकते, तो बाकी के जो 60 लोग हैं ना, 60%, उन्हीं को कहा जाता है लेबर फोर्स, जो काम कर सकते हैं, काम करना चाहते हैं, ठीक है। तो 60 में से 50 को रोजगार मिला हुआ है, इसका मतलब जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट होगा वो आई थिंक शायद करीब 16% के आसपास आएगा। ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट हुआ, नॉट 50%। तो I hope this thing is clear. और इसमें बेसिकली एज जो लिया जाता है वो ज्यादातर 15 ईयर से अबव, क्योंकि हमारे यहाँ अलाउड है कि 15 साल से अगर आप ऊपर हो तो काम कर सकते हो। हाँ, जो डेंजरस फैक्ट्रीज वगैरह होती हैं उसमें आप 18 साल से ऊपर ही काम कर सकते हैं। खैर 15 साल से लेकर 64 ईयर्स के बीच में ज्यादातर देखा जाता है जो लोग काम कर सकते हैं। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें 2020 के बाद से जो अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन है जो काफी खराब हो गई थी 2020 में, वो अब काफी हद तक सुधर गई है। जो लेटेस्ट डेटा दिया गया है यहां पर सरकार के द्वारा, आप देख सकते हो unemployment rate dips to 3.1% in 2023। Basically ये जो डेटा है वो NSSO, national sample survey organisation, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंदर है, उनके द्वारा पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे किया जाता है। तो उनका कहना है कि देखिए 2023 में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो घटकर 3.1% आ गई है। और इसको अगर हम कंपेयर करें, जैसे 2021 में ये 4.2% था, फिर 2022 में ये हो गया 3.6% और अब ये गिरकर हो गया है 3.1%। अगर आप कोविड के समय देखोगे तो ये तो डबल डिजिट में हो गया था, बहुत हाई हो गया था। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये मैं सरकारी आंकड़ों की बात कर रहा हूं। यहां पर एक और इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है, centre for monitoring Indian economy, उनका अगर आप देखोगे तो देखिए उन्होंने कहा कि जनवरी, अभी ये जो लास्ट जनवरी गया है ना हमारा 2024 का, इसमें भारत का अनएम्प्लॉयमेंट रेट 6.8% था। और साथ ही साथ अगर आप इसको कंपेयर करो दिसंबर के महीने से तो उस समय 8.7% था। और ये जो 6.8% है ये पिछले 16 महीने में सबसे लोएस्ट आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट ये भी आप देख सकते हो यहां पर जो CMIE है, centre for monitoring Indian economy, उनके द्वारा 2008 से लेकर अभी तक क्या सिचुएशन रही है ये आप देख सकते हैं। ये पहले 5%, 5.5 इसी के आसपास रहता था। फिर अचानक से अगर आप देखोगे 2019 के बाद से 20 में 8%, और यही सबसे बड़ा इंपैक्ट आया था। ये एक्चुअली कोविड वाला दौर था यहाँ पर 2020 में, तो ये सबसे बड़ा इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। और अभी जो लेटेस्ट आंकड़ा है ये आप देख सकते हो यहाँ पर, ये है आपका 6.5%। तो बेसिकली मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं, सरकार का अगर आप आंकड़ा देखिए 2023 में सरकार ने कहा अनएम्प्लॉयमेंट रेट 3.1% है, लेकिन ये जो इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है उनका कहना है कि नहीं, इट इज अराउंड 8%, ये 2023 का आंकड़ा 8% है, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। लेकिन इसके साथ साथ मैं आज जाने से पहले आपको ये भी बता दूं कि पिछले 10 वर्षों में कौन से वो इंपॉर्टेंट इवेंट हुए थे जिसका डायरेक्ट असर हमारे अनएम्प्लॉयमेंट पर हुआ था। जैसे ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था 2008-9 में, उसका ऑब्वियस सी बात है पूरे दुनिया के ऊपर असर हुआ था और कुछ हद तक भारत के ऊपर भी हुआ था, जिसकी वजह से बेरोजगारी बढ़ी थी। फिर डीमोनेटाइजेशन कोई नहीं भूल सकता, हम सबको पता है डिमोनेटाइजेशन में जो इनफॉर्मल सेक्टर है उसको बहुत बड़ा इंपैक्ट हुआ था, कैश वगैरह नहीं था, कैश का डिसरप्शन हुआ था। फिर उसके बाद जीएसटी की अगर हम बात करें, देखो जीएसटी जो है ऐसा था कि टेम्परेरी पीरियड पर काफी नुकसान हुआ था, इसमें भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए। लेकिन आज के डेट में अगर आप देखोगे तो जीएसटी काफी ज्यादा रेवेन्यू कलेक्ट कर रहा है, स्पेशली सरकार के लिए, तो काफी हद तक ये एक तरह से अब धीरे-धीरे सक्सेस की तरफ बढ़ रहा है। फिर इसके अलावा कोविड नाइनटीन पैंडेमिक अगेन, यहां पर जिस तरह से लॉकडाउन वगैरह लगा, बहुत सारे जो बिजनेस है उसमें डिसरप्शन आया था। फिर उसके बाद इन्फ्लेशन वगैरह समय-समय पर चलता रहता है, उसकी वजह से इश्यूज आते रहते हैं। खैर कंक्लूजन यहां पर यह निकलता है कि अनएम्प्लॉयमेंट एक क्रिटिकल इशू है जो कि लगातार भारत की अर्थव्यवस्था और भारत के लोगों पर असर डालता रहता है, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर लगातार फोकस रखना चाहिए सरकार को। एंड आई, एंड आई होप कि आपको वीडियो में सब कुछ समझ में आया होगा। राहुल गांधी जी का ये जो पांच वादा, इसको लेकर आपका क्या कहना है मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि ओपन अनएम्प्लॉयमेंट ये कब होता है? जब हम कहते हैं ना एक ये ओपन अनएम्प्लॉयमेंट है, ये किस चीज को आप कहेंगे? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।